नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। बदलाव की यात्रा में बदलते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ हुआ ये जानते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस परीक्षा 2024 के लिए नई तिथियों की घोषणा की है। आयोग ने पहले 17 नवंबर 2024 को परीक्षा आयोजित करने की योजना बनाई थी, लेकिन अब यह परीक्षा 22 दिसंबर 2024 को एक ही दिन दो पालियों में आयोजित की जाएगी। अभ्यर्थियों की मांग और विभिन्न प्रशासनिक कारणों को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया गया। आयोग के अनुसार नई तिथियों के बाद उम्मीदवारों को अपनी तैयारी के लिए अधिक समय मिलेगा। इसके अलावा आयोग ने परीक्षा में अधिक पारदर्शिता और सुचारू संचालन के लिए कई नई व्यवस्थाएं भी लागू की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी की घोषणा की है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस बढ़ोतरी के साथ एक महत्वपूर्ण बयान देते हुए कहा कि राज्य सरकार की कोशिश है कि कर्मचारी खुशहाल रहें और उन्हें समय पर लाभ मिल सके। अब पांचवें वेतनमान के कर्मचारियों को 455% और छठे वेतनमान के कर्मचारियों को 246% महंगाई भत्ता मिलेगा। ये वृद्धि 1 जुलाई 2024 से लागू होगी और नवंबर से कर्मचारियों के खातों में इसका नगद भुगतान किया जाएगा। इस फैसले से लगभग 15 लाख सरकारी कर्मचारियों को फायदा होगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने किसान Digital पहचान पत्र योजना शुरू करने का निर्णय लिया है। इस योजना के तहत प्रत्येक किसान को एक Digital आईडी कार्ड मिलेगा, जिससे उसकी कृषि गतिविधियों और भूमि संबंधी जानकारी को सुरक्षित रखा जा सकेगा। इसके माध्यम से किसानों को सरकारी योजनाओं का भी लाभ आसानी से मिलेगा और उन्हें सस्ते कर्ज, अनुदान और अन्य लाभों तक सीधी पहुंच मिलेगी। कृषि विभाग ने योजना की शुरुआत दिसंबर 2024 से करने का ऐलान किया है। इसके लिए सरकार ने Digital इंफ्रास्ट्रक्चर की मजबूती पर भी जोर दिया है, ताकि किसानों को बिना किसी बाधा के सुविधा मिल सके। और ईडा ने नई प्लॉट स्कीम की घोषणा की है। इस स्कीम के तहत विभिन्न आकारों के प्लॉट्स की नीलामी होगी, जिसमें 3400 वर्ग मीटर से लेकर 20,000 वर्ग मीटर तक के प्लॉट शामिल होंगे। ये प्लॉट व्यापारिक और आवासीय प्रयोजनों के लिए उपलब्ध होंगे। इस स्कीम के जरिए ईडा विकास कार्यों को बढ़ावा देगा और रोजगार के नए अवसर उत्पन्न करेगा। सरकार का उद्देश्य इस योजना के माध्यम से यमुना क्षेत्र के विकास को गति देना और नई परियोजनाओं को बढ़ावा देना है। नीलामी प्रक्रिया को पारदर्शी बनाए रखने के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाएगा। iitkanpur और जाइनेटिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ने मिलकर smart electric vehicle charging station स्थापित करने का समझौता किया है। ये चार्जिंग स्टेशन न केवल इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए बैटरी चार्जिंग की सुविधा प्रदान करेगा, बल्कि इसके जरिए एनर्जी लॉस को भी कम किया जाएगा। इस चार्जिंग स्टेशन में अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा, जो खराब होने से पहले ही सिस्टम को अलर्ट करेगा। इससे ईवी चार्जिंग के अनुभव को अधिक सुलभ और सुरक्षित बनाया जाएगा। iitkanpur ने इसे भारत में इलेक्ट्रॉनिक वाहन की बढ़ती मांग को देखते हुए एक बड़ा कदम बताया है। फिलहाल इस bulletin में इतना ही। ऐसी और भी खबरों को देखने के लिए बन रहे मेरे साथ और देखते रहे Uttar Pradesh Times.
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.